So welcome back to Learning Partner. Last episode में हमने देखा था कि post API कैसे integrate करते हैं। And one more thing, like last video मैंने इंग्लिश में ही स्टार्ट किया था तो वो इंग्लिश में ही रह गया। सो uh, इस वीडियो में मैं हिंदी से ही स्टार्ट कर रहा हूँ। Okay, so post video post API के टाइम पे हमने देखा था कि ऑब्जेक्ट बनाया हमने, उसके बाद फॉर्म किया, क्रिएट फॉर्म को उस ऑब्जेक्ट के साथ बाइंड किया और सेव के क्लिक पे अपन ने API कॉल किया था। सो, ये API कॉल था हमारा। अब हमें करना है अपडेट। अब जब अपडेट करना है तो अपडेट के केस में क्या होता है कि पहले कौन सा रिकॉर्ड अपडेट करना है उस उसको मुझे इस फॉर्म में लाना पड़ता है, राइट। मतलब जहाँ पे अपने पास एडिट के बटन है, राइट, एडिट के बटन के क्लिक पे जो रिकॉर्ड पे हमने एडिट किया वो रिकॉर्ड यहाँ पे दिखना चाहिए, राइट। सो अपडेट के केस में एक्चुअली पहले एडिट करो फिर अपडेट। ओके, सो वो सिनेरियो में भी समझाता हूँ। फिर से अपडेट के लिए मैं API दिखा देता हूँ। ये API है जो हमारी अपडेट के लिए यूज होने वाली है। अब मुझे क्या करना है, जैसे ये टेबल है मेरा, राइट, सो यहाँ पे मुझे एडिट के बटन ऐड करना है। सो ये हमना ये हमारा एचटीएमएल था, वेट, ये डिपार्टमेंट लोगो था, यहाँ पे एक्शन करके कॉलम दे देते हैं और ये लास्ट वाले टीडी में अभी बटन ऐड करेंगे। Button class BTN BTN primary और इस बटन का नाम रहेगा edit. So let's save and check. ठीक है, अब मुझे क्या करना है, एडिट के बटन के क्लिक पे जो भी मैं रिकॉर्ड एडिट कर रहा हूँ वो रिकॉर्ड यहाँ पे डिस्प्ले होना चाहिए। अब मेरे अरे में क्या हो रहा है, अब ये छोटा सा API है जिसमें तीन ही फील्ड है, तो मेरे get API में ही सारा कुछ डेटा आ रहा है। तो मैं क्या करूंगा, एडिट के क्लिक पे एक फंक्शन कॉल करूंगा, क्लिक ऑन एडिट, और उससे क्या भेजना है मुझे, आइटम भेजना है। जो ऑब्जेक्ट इटरेट हो रहा है वो पूरा ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पे भेज दूंगा एज अ पैरामीटर। सो ध्यान में दो, ये एडिट के केस में दो अलग अलग सिनेरियो होते हैं कि जब अपना पेज अलग है या फिर लिस्ट वाले, मतलब जो get API अपनी जिसमें अपना जिससे अपने को लिस्ट मिलती है, वहां पे अगर आपको पूरा डेटा नहीं है तो एडिट के क्लिक पे आपको अलग API भी कॉल करनी पड़ती है। वो सिनेरियो में कुछ एपिसोड के बाद ट्राई करूंगा, बट ये बेसिक सिनेरियो है। सो, हमारे लिस्ट में ही पूरा डेटा अवेलेबल है, सो वो पूरा ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पे भेज रहा हूँ एज अ पैरामीटर। सो ये फंक्शन क्रिएट करते हैं यहाँ पे। अब ये फंक्शन जब मैं यूआई से कॉल कर रहा हूँ तो पूरा ऑब्जेक्ट भेज रहा हूँ, वो ऑब्जेक्ट को कैच करेंगे, डेटा कोलन एनी। अब जो ऑब्जेक्ट आया ना उस ऑब्जेक्ट को मुझे ये अपना जो ऑब्जेक्ट बनाया अपन ने दिस डॉट डिपार्टमेंट ऑब्जेक्ट यहाँ पे असाइन कर देना है। So this dot department object is equal to data. ठीक है, अभी मैंने इतना ही किया है। क्या किया है अपन ने, बटन के क्लिक पे ये फंक्शन कॉल किया और फंक्शन कॉल करते समय मैंने जो भी इटरेट हो रहा है फॉर लूप वाला ऑब्जेक्ट वो भेज दिया, और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट मिला वो मैंने डिपार्टमेंट ऑब्जेक्ट को असाइन कर दिया। सो अभी देखो अगर मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो देखो यहाँ पे सेल्स आ गया, डिपार्टमेंट लोगो नहीं था तो वो एम्प्टी आया। अगर मैंने यहाँ पे एचआर को एडिट किया तो देखो जिस रिकॉर्ड पे मैं एडिट कर रहा हूँ उस रिकॉर्ड, वो रिकॉर्ड फॉर्म में अवेलेबल हो रहा है। दैट्स इट, करेक्ट। अब मुझे क्या करना है, ये एडिट मोड है तो एडिट मोड में सेव का बटन नहीं दिखना चाहिए ना, एडिट मोड में अपडेट का बटन दिखाना चाहिए। अब अगर मैंने पेज रिफ्रेश किया, ये मेरा सेव मोड है, फॉर्म मेरा कौन से मोड में, सेव मोड में, तो मेरा सेव का बटन दिखेगा। बट अगर मैंने एडिट पे क्लिक किया तो मुझे यहाँ पे एडिट बटन दिखाना है। अब ये कैसे डिसाइड करेंगे कि एडिट बटन दिख, अपडेट बटन दिखाना है कि सेव बटन दिखाना है? अब वो दिखाता हूँ कैसे पता चलता है। सो डिपार्टमेंट ऑब्जेक्ट, अब यहाँ पे देखो मैं प्रिंट करके दिखा रहा हूँ पहले ऑब्जेक्ट पूरा जेसॉन, जेसॉन पाइप यूज करना है तो मुझे यहाँ पे जेसॉन पाइप ऐड भी करना पड़ेगा। लेट्स सेव एंड चेक, ठीक है। अब जैसे देखो ये इनिशियल पेज पे डिपार्टमेंट आईडी क्या था, जीरो। अगर मैं किसी भी रिकॉर्ड पे एडिट करता हूँ तो देखो डिपार्टमेंट आईडी चेंज हो रहा है। सो मैं ये डिपार्टमेंट आईडी के साथ कंडीशन लगा सकता हूँ कि अगर department ID is equal to zero है, मतलब मेरा क्या कौन सा सिनेरियो चालू है, नया क्रिएशन वाला। So that's it. So let's just copy paste this button. ये सेव की बटन होगी, वैसे ही सक्सेस की जगह लेट्स से वार्निंग बटन ले लेते हैं और इसको बोलेंगे अपडेट। अब डिपार्टमेंट ऑब्जेक्ट, अब यहाँ पे मुझे फिर से एट द रेट इफ लिखना पड़ेगा। मैं यहाँ पे एनजी इफ भी लिख सकता हूँ, लेकिन वी शुड बी, मतलब जो भी नई चीजें आए वो लिखने की कोशिश करो, ताकि इंटरव्यू में आपको वो चीजें अच्छे से प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है, राइट? क्योंकि डेली अगर आप वही चीजें यूज कर रहे हो तो अच्छे से बता भी सकोगे। डॉट किसके साथ चेक लगाना अपने को, डिपार्टमेंट आईडी के साथ। If department object dot department ID equal to equal to zero है तो अपन, तो हमें कौन सी बटन दिखाना है, ये। उसके बाद एट द रेट एल्स, फिर से कंडीशन लिखने की जरूरत नहीं है, एल्स, और यहाँ पे कौन सा कंडीशन डालना है, अपडेट वाला, ठीक है। और यहाँ पे ऑन सेव की जगह ऑन अपडेट फंक्शन रहेगा और ये फंक्शन भी क्रिएट कर लेते हैं। जैसा सेव का फंक्शन था वैसा ही एज इट इज फंक्शन रहेगा, जस्ट यूआरएल चेंज होगी, ठीक है। अब देखो ये टेस्ट कर लेते हैं पहले कि सेव और अपडेट का बटन दिख रहा है कि नहीं। So on the page load देखो सेव के बटन दिख रहे हैं, लेकिन जैसे ही मैं रिकॉर्ड पे एडिट करता हूँ देखो अपडेट का बटन दिख रहा है। फिर से सेव करता हूँ, रिलोड किया मैंने सेव के बटन, अपडेट पे क्लिक किया, अपडेट का बटन, ठीक है। अब अपडेट के बटन के क्लिक पे अपने को दूसरा एपीआई कॉल करना है। एपीआई कॉल का सेम रहेगा, मैं ये कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, एज इट इज कोड रहेगा। अब ये आपको स्वैगर में चेक करना है कि अपडेट की एपीआई कौन सी है। नॉर्मली हम जब एक्चुअली प्रोजेक्ट में काम करते हैं तो अपने को एपीआई टीम बताती है कि अपडेट के केस पे कौन सी एपीआई कॉल करनी है और वो सब, ओके।
सो, ये API है। अब नॉर्मली अपडेट के लिए, अब मैंने जब ये API बनाई थी तो मैं भूल गया, ये POST ही रखा मैंने। सो नॉर्मली ये PUT भी रह सकता है, okay, based on the API developer. But as a standard अब अगर हम देखें ना तो अपडेट की API नॉर्मली PUT के साथ होती है, मेथड के साथ। बट अभी मैंने ये बनाया तब मैं भूल गया तो POST ही रह गया, सो POST रखेंगे। बट चेंज क्या है, सिर्फ मेरे यूआरएल, यहाँ पे ऐड न्यू डिपार्टमेंट था, यहाँ पे अपडेट। सो ये यूआरएल कॉपी करता हूँ मैं, ये यूआरएल सिर्फ यहाँ पे चेंज होगी, बाकी एज इट इज सेम रहेगा। ओके, डिपार्टमेंट क्रिएटेड की जगह अपडेटेड दिखा देते हैं, और जैसे अपडेट हो जाए फिर से डिपार्टमेंट कॉल कर लेंगे। अब सेव करके चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, डेवलपमेंट लास्ट वाला जो रिकॉर्ड हमने क्रिएट किया था ना उसको एडिट करते हैं। डेवलपमेंट इसको हाइफन टू करता हूँ और लोगों को डेव डॉट पी एन जी ऐसा कुछ तो भी इंसर्ट कर रहा हूँ डेटा। अब इंस्पेक्ट करके दिखा देता हूँ अपडेट का कॉल जा रहा है कि नहीं, ठीक है। अब मैं एडिट मोड में हूँ तो बराबर मेरा अपडेट का बटन दिख रहा है। अब जैसे मैंने अपडेट पे क्लिक किया, देखो अपडेट का एक फंक्शन कॉल हुआ, API कॉल भी हो गया, डिपार्टमेंट सक्सेस भी हो गया, देख रहे हो। सो अपडेट आ गया, उसके बाद अपडेट के बाद Get डिपार्टमेंट का भी कॉल आ गया। सो देखो डेवलपमेंट टू, अब कितने भी बार मैं रिफ्रेश करूँ डेवलपमेंट टू ही देखेगा। सो हमारा अपडेट हो चुका है। अब देखो API कॉल Angular में सबसे ट्रिकी चीज है, जिसको API कॉल जितनी जल्दी समझ गया वो Angular में अ, अच्छे से काम कर सकता है, क्योंकि थोड़ा सा ट्रिकी है कि यूआरएल हिट करने से क्या हो रहा है, डेटा कैसे अपडेट होता है। जिनको थोड़ा बैकएंड का नॉलेज है उनको ये इजी जाता है, बट जो फर्स्ट टाइम API कॉल के साथ integration कर रहे हैं तो उनको थोड़ा सा दिक्कत जाती है ये समझने में। ओके, अब, अब एडिट हो गया, एडिट के साथ अपन ने अपडेट भी कर लिया। अब बची चीज है DELETE. ओके, सो DELETE के लिए अब कौन सा रिकॉर्ड DELETE करना है तो उसके लिए मैं यहाँ पे बटन दूंगा। सो जैसे हमने एडिट का बटन दिया था वैसे ही मैं DELETE का बटन देता हूँ। सो हमारा टेबल है, यहाँ पे ये बटन को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, बटन का क्लास देता हूँ डेंजर, और यहाँ पे फंक्शन बोलता हूँ ऑन DELETE. ठीक है, और DELETE की पहले यहाँ पे देख लेते कि API है कि नहीं। हाँ है। अब इस API को देखो क्या चाहिए पैरामीटर, डिपार्टमेंट आईडी। अब यूआरएल कैसे बननी चाहिए वो भी दिखा देता हूँ। देखो आपकी यूआरएल ऐसी बननी चाहिए, delete department question mark department ID is equal to जो भी आईडी, जो भी डिपार्टमेंट DELETE करना है उसका आईडी भेजना है। ओके, सो एचटीएमएल से यहाँ पे आप पूरा ऑब्जेक्ट ना भेजते हुए सिर्फ डिपार्टमेंट आईडी भेजो, पूरा ऑब्जेक्ट भेजने की जरूरत नहीं है। ओके, सो मैंने ये फंक्शन जब कॉल करूंगा मैं यहाँ से क्या भेज रहा हूँ, डिपार्टमेंट आईडी, और ये क्या रहेगा अपना DELETE. ठीक है, अब ये फंक्शन बना लेते हैं।
ठीक है, अब ये फंक्शन जब मैं कॉल कर रहा हूँ तब मैं क्या कर रहा हूँ, आईडी भेज रहा हूँ, तो उस आईडी को कैच करते हैं, आईडी कोलन नंबर। अब API call, again API call का कोड एज इट इज रहेगा, सिर्फ यूआरएल चेंज होगी। अब अपनी यूआरएल क्या रहेगी, ये। सो लेट्स कॉपी और ये यूआरएल अपन यहाँ पे डालते हैं। पहले देख लेते हैं कि गेट है कि क्या है। अब देखो यहाँ पे एच टी टी पी डिलीट है। सो यहाँ पे जो हमने कॉपी पेस्ट किया कोड उसमें थोड़ा सा चेंज रहेगा। अपनी मेथड क्या है, डिलीट। सो यहाँ पे लिखो डिलीट। अब डिलीट मेथड को ऑब्जेक्ट जरूरी नहीं है तो ये निकाल देते हैं। अब ये जो आईडी है वन, ये स्टैटिक हो गया, इसको अपने को डायनामिक करना है। सो डबल कोट के बाद प्लस कर रहा हूं मैं, देखो प्रॉपरली प्लस कर रहा हूँ, ओके। यूआरएल, उसके बाद department ID, question mark department ID is equal to plus, और जो आईडी आएगा पैरामीटर में वो आईडी मैं यहाँ पे भेजूँ और यहाँ पे मैसेज दे देते हैं department deleted success. Let's save it, let's save. ये चेक कर लेते हैं, अभी कंसोल ओपन करते हैं। ठीक है, मैं क्या करता हूँ, ये स्ट्रिंग स्ट्रिंग वाला रिकॉर्ड डिलीट करने का ट्राई करता हूँ। लेट्स, अरे यार बटन क्यों नहीं दिख रहा अपना, लेट्स सेव। ठीक है, अब अगर मैंने इस रिकॉर्ड को डिलीट किया सो देखो मेरा API कॉल चला गया, डिलीटेड सक्सेस हो गया और रिकॉर्ड भी निकल गया। अब नेटवर्क कॉल दिखा देता हूँ। ये देखो department ID is equal to three. So जिस रिकॉर्ड पे हमने क्लिक किया उस रिकॉर्ड का आईडी चला गया। बट अभी क्या हुआ, जैसे ही मैंने क्लिक कर दिया वैसे ही मेरा API कॉल चला गया। ऐसा नहीं होना चाहिए, यूजर गलती से भी डिलीट पे, डिलीट बटन पे क्लिक कर सकता है। सो हम एक पॉपअप दिखाते हैं। सो वो popup are you sure want to delete वाला, सो वो कैसे करते हैं वो दिखा देते हैं। सो यहाँ पे हम लोकल वेरिएबल क्रिएट करेंगे इज डिलीट, और इसमें क्या स्टोर करेंगे, कंफर्म बॉक्स। जैसे अलर्ट है ना अपना, वैसे ही कंफर्म बॉक्स रहता है। यहाँ पे ओके और कैंसिल की बटन मिलती है। Are you sure want to delete, ठीक है, ये मेरा मैसेज हो गया। अब अगर मैंने ओके क्लिक किया ना तो इस वेरिएबल में मुझे ट्रू मिलता है, अगर कैंसिल किया तो फॉल्स मिलेगा। सो अगर ये वेरिएबल ट्रू है तो ही मेरा ये API कॉल ट्रिगर होना चाहिए। सो ये ऐसा करते हैं। अभी देखो इस कोड से क्या होता है। अब मैंने अगर डिलीट पे क्लिक किया पॉपअप आया। अगर अगर मैंने कैंसिल पे क्लिक किया तो देखो API कॉल नहीं है, डिलीट। अगर मैंने ओके किया तब जाके मेरा API कॉल हुआ, राइट, और मेरा रिकॉर्ड भी निकल गया। So this is how we do the API call integration in case of edit and the update. ये नॉर्मल सिनेरियो, बेसिक सिनेरियो है, और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, बट अगले कुछ एपिसोड के बाद बेसिक टॉपिक खत्म होने के बाद मैं एडवांस सिनेरियो लूंगा, उसमें मैं ये कवर करूंगा। Okay, so that's it with this current video. If you are new, please do join my WhatsApp channel also and please do subscribe also. Thank you.